Dear student, we have to discuss about the major underlying effect of the sustainable development. हम जब एस डी जीज़ की बात कर रहे हैं तो अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन ये है कि जब हमने ये इकदाम किए और अभी हमने 2019 की रिपोर्ट भी पढ़ी, नो वन बिहाइंड के जब हमने बात की, तो इसका इफ़ेक्ट क्या हुआ? इसका पहला इफ़ेक्ट जो है वो आपका है वाटर मैनेजमेंट अप्रोच। हमने जब ये एस डी जीज़ के अंदर हम उसको बात कर रहे थे तो उसमें एक काज हमारे पास ये भी थी कि हमारे जो रिसोर्सेज हैं, इन रिसोर्सेज को हमने इस तरह यूटिलाइज़ करना है कि इनकी वेस्टेज को जो है हमने बचाना है। यानी जो इस वक्त रिसोर्सेज हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज मौजूद हैं, हमने नेचुरल रिसोर्सेज की अपने आने वाली नस्लों के लिए बचाने के इकदाम करने। और जब हम नेचुरल रिसोर्सेज की बात करते हैं तो उनमें नेचुरल रिसोर्स के अंदर जो सबसे मेजर रिसोर्स है वो वाटर है। और हमने लास्ट टाइम भी हमने अपने लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था कि 70% वाटर जो है वो हमारे इरिगेशन को नीड होता है। और जब हमें ये पता चल गया कि अगर हमारे पास वाटर की अवेलेबिलिटी दुनिया में कम हो गई या वाटर की अवेलेबिलिटी ना होने के बराबर हो गई या जितना वाटर हमें नीड है उसके मुताबिक अवेलेबल ना हुआ, तो इसका मतलब है कि सबसे पहला असर जो है वो हमारे पास क्या होगा, वो हमारा एग्रीकल्चर पर होगा। जब हमें इसका शऊर पैदा हुआ तो हमें ये पता चला कि 70% अगर एग्रीकल्चर को चाहिए और एग्रीकल्चर को अगर पानी नहीं मिलेगा तो कॉन्सिक्वेंसली क्या होगा कि हमारा जो फूड है उसकी अवेलेबिलिटी नहीं होगी। इस वक्त तो दुनिया की सूरत हाल ये है कि दुनिया में जितना फूड हमें चाहिए उतना फूड अवेलेबल है, हमारा इशू एसेस तक है। लेकिन अगर हमने फ्यूचर प्लान नहीं किया और हमने अपने रिसोर्सेज को मैनेज नहीं किया तो फिर अगला अगले आने वाले सालों में जो हमारा इशू होगा वो हमारा इशू ये नहीं होगा कि अवेलेबल नहीं, अवेलेबिलिटी का इशू नहीं हो, अवेलेबिलिटी का इशू भी हो जाएगा। अभी तो असेस का इशू है, उसके बाद अवेलेबिलिटी का इशू हो जाएगा। तो लिहाजा हमारे पास के वाटर मैनेजमेंट को अप्रोच किया गया।
पानी सेव पानी, पानी को सेव, कि हमने पानी को सेव कैसे करना है, पानी को बचाना कैसे है। और उसके लिए जो इकदामात किए गए कि मैं अब आप आपको आम सी मिसाल देता हूँ, हमारी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जो है ना आपने देखा होगा, अब आप जो बड़े बड़े मॉल हैं या बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं या बड़े बड़े एयरपोर्ट्स हैं या वहाँ पे जाएं तो उन्होंने पानी को सेव करने के लिए क्या किया है कि उन्होंने ऐसा सेंसर लगा दिया है कि अब जब टैप के ऊपर जाके हाथ रखते हैं, हाथ को यूँ करते हैं तो पानी आना शुरू हो जाता है। आप जैसे पीछे करते हैं तो पानी बंद हो जाता है। आप कोई भी बर्तन है उसके अंदर पानी डालना चाहते हैं, आप उसको आगे लेके जाते हैं तो वो जब वहाँ तक मौजूद होता है तो पानी अवेलेबल होना शुरू हो जाता है, और जब वहाँ से निकाल लेते हैं तो पानी आना बंद शुरू हो जाता है। ये वो इकदामात थे जिससे ना सिर्फ पहले नंबर पे शऊर पैदा हुआ लोगों के अंदर, और वो शऊर ये पैदा हुआ कि पानी हमारे पास कितनी अहमियत का हामिल है। अगला शऊर ये पैदा हुआ कि अगर हम पानी की वेस्टेज को मिनिमाइज़ नहीं करेंगे तो फ्यूचर के अंदर हमें बहुत बड़ा इशू हो सकता है। उसके लिए मुख्तलिफ इकदामात किए गए, और वो इकदामात क्या थे? उनमें इकदामात ये किए गए कि जी जहाँ जहाँ पे हमने उसको यूज़ करना है उसकी यूजेबिलिटी के लिए हमने जो वेस्टेज है उसको मिनिमाइज़ कर दिया, मिनिमम वेस्टेज को कर दिया। और उसकी जो मैंने आपको मिसाल दी, आपने आम तौर पे देखेंगे कि आप कहीं भी बड़े बड़े मॉल में भी आप लोग जाते होंगे और वहाँ पे भी आपने आप देखते होंगे कि वहाँ पर पानी के वेस्टेज को मुकम्मल करने के लिए क्या क्या इकदामात किए जाते हैं। तो हमारे पास ना सिर्फ इस कॉन्सेप्ट को लोगों तक पहुँचाया गया, उनको ना सिर्फ अवेयरनेस दी गई, बल्कि उनको वो टेक्निक भी बताई गई कि हम अपने इन्वायरमेंट के अंदर हम इसकी प्रोटेक्शन कैसे कर सकते हैं। ये था वो इफ़ेक्ट, और ये था वो जो हमारे पास बैलेंस डेवलप हो गया। और हमने जो फैसला किया था कि हमारे इन्वायरमेंट की प्रोटेक्शन के लिए, और जिसके अंदर हमारे पास पानी भी है और इन्वायरमेंट के और भी बहुत सी चीज़ें शामिल हैं, उनकी यूजेबिलिटी को हमने लोगों तक पहुंचाया और हमने वो जो फ्लेक्सिबिलिटी थी, कस्टमाइज स्ट्रेटजीज थी, उन वो रिफ्लेक्ट करती हैं इस तरफ के हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। उसमें चाहे वाटर मैनेजमेंट हो या इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन हो, इन दोनों की सूरतों के अंदर हमने इन्वायरमेंटल को भी प्रोटेक्ट करने के लिए हमने ना सेंसिटाइज किया अवाम को, बल्कि उनको स्ट्रेटजीज दी, उनको सोशली कल्चरली इसके ऊपर बावर करवाया कि वो बतौर सोसाइटी और कल्चरली इसको ना सिर्फ अंडरस्टैंड करें बल्कि उसके मुताबिक अपनी स्ट्रेटजीज डेवलप करें और उन स्ट्रेटजीज के मुताबिक जो है हम अपने टारगेट्स को अचीव करते हैं। तो ये था वो इफ़ेक्ट जो हमारा हुआ आउटपुट की सूरत में। कौन सी दो चीज़ों पे को? नंबर एक वाटर और नंबर एक इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन। तो ये हमारे पास दो चीज़ें हैं जिनके इफ़ेक्ट आपको एस डी जीज़ के अंदर नज़र आए।